This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hello traders, my name is Gaurav Pandey and welcome to Stock Stocks. So इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ एक बहुत अच्छा टॉपिक। टॉपिक हमारा है कि मैं आपसे ऐसे जो रिसेंट I P Os आए थे, जोमेटो, nykaa, paytm, ये सब जो I P Os आए थे वो आजकल जैसे कि वो पता है 19 टू 15% बहुत ज़्यादा फॉल कर रहे हैं। तो मैं आपको इसमें एक अच्छी बाइंग लेवल दे सकता हूँ। मेरे एक अलग तरीका है मेरा इसमें, जो ऑल टाइम लो के बाद भी जो स्टॉक्स होते हैं मैं उनका भी एक लो निकाल देता हूँ। ये स्ट्रेटजी आपको भी पता चल जाएगी कौन सी स्ट्रेटजी है, ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। और मैं आपको इस वीडियो में वही देने वाला हूँ कि आप कौन सा बाइंग पॉइंट रख सकते हैं जिससे आपकी एंट्री मिस ना हो जोमेटो और कोई भी अच्छे स्टॉक्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो स्ट्रेटेजी का नाम है वो है फिबोनाची एक्सटेंशन। जैसे कि मैंने आपको बताया है फिबोनाची एक्सटेंशन के एक अलग सी सीरीज़, मेरी फिबोनाची की जो सीरीज़ है उसमें वीडियो पड़ी है फिबोनाची एक्सटेंशन कैसे यूज़ करते हैं, मैंने आपको बताया, बस उसका उल्टा ही करना है। मैं आपको दिखाता हूँ फिबोनाची एक्सटेंशन जब हम यूज़ करते हैं, ये टूल मिलता है हमको यहाँ से थर्ड टूल बार में गेन एंड फिबोनाची टूल्स में सेकंड नंबर का ट्रेंड बेस्ड फिबोनाची एक्सटेंशन, ये वाला हमारा टूल है, इसको हमको सिलेक्ट करना है। जैसे कि आप फिबोनाची में क्या करते हैं, हम जो आगे का टारगेट होता है, जैसे कि नेक्स्ट टारगेट होता है ऑल टाइम हाई के बाद का, वो हम नेक्स्ट रेजिस्टेंस पता लगा लेते हैं। लेकिन इसमें हमको यही करना है, ऑल टाइम लो के बाद नेक्स्ट सपोर्ट पता लगाना है। तो इसमें जस्ट स्ट्रेटेजी को रिवर्स करना है। आपको मैं सारे स्टॉक्स के बारे में बताने वाला हूँ। पहला हम ले लेते हैं जोमेटो लिमिटेड। तो जोमेटो लिमिटेड में आप देख सकते हैं ऑल टाइम हाई हमारा ये है। तो ऑल टाइम हाई से हम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम फिबोनाची लगाना शुरू करेंगे। ऑल टाइम लो लेवल कौन सा है हमारा, ये वाला level all time low level है, ये हमने सिलेक्ट किया। इसके बाद वापस हमने इसको एक्सटेंड किया इसके ऑल टाइम हाई तक। ऑल टाइम हाई तक एक्सटेंड किया तो आप देख सकते हैं इसमें एक अच्छा खासा टूल लग गया है। हम इसको वापस डेली टाइम फ्रेम में चेक करता हूँ और डेली टाइम फ्रेम आपको दिखाता हूँ, क्योंकि डेली में दोनों सेम लगभग सेम ही काम करता है। डेली में लगाओ या फिर वीकली में लगाओ, लगभग एक ही बात है। तो देखिए अच्छा खासा काम कर रहा है मेरा ये टूल। यहाँ पर देखिए हमको अच्छा खासा रेसिस्टेंस प्रोवाइड हो रहा है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी रेसिस्टेंस हमको प्रोवाइड हुआ है, यहाँ पर हमको सपोर्ट प्रोवाइड हुआ है, यहाँ पर भी हमको देखिए इसका जैसे ही ब्रोक हुआ, यही हमारा ब्रेकडाउन हुआ, उसके बाद हमको देखिए कितना बढ़िया फॉल देखने को मिल रहा है। और इसकी वजह से हमारा जो नेक्स्ट टारगेट आ रहा है वो आ रहा है 81.90, 82 आप नेक्स्ट टारगेट ले सकते हैं। 82 तक मेरे को लगता है जोमेटो फॉल करेगा। अभी आप अपनी एनालिसिस और अपनी वॉच लिस्ट में इसको ऐड कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कितनी अच्छी ये स्ट्रेटेजी है। एक बात मैं आपको और बोलता हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका ध्यान रखना, अगर मार्केट ने सपोर्ट किया तो ही आपको एंट्री लेनी है। इसमें मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी अगर आपने एंट्री ले ली और आपको दोबारा स्टॉक में फॉल आ गया। बस आपको ध्यान रखना है nifty banknifty में कोई भी हमको बुलिश रिवर्सल के साइन मिलने चाहिए तभी हम इन लेवल्स में एंटर करेंगे। मैं भी मैं भी एंटर तब इसमें नहीं किया हूँ, मैं भी तभी एंटर करूँगा जब मेरे को इसमें कोई भी बुलिश रिवर्सल के चांस दिखेंगे। ये एक तरीका और है, या तो हमारा 81.90 के 82 मतलब 82 राउंड ऑफ फिगर है, यहाँ पर से आपको कोई भी बुलिश कैंडल दिखे तब भी आप एंटर कर सकते हैं। एक और तरीका है इसमें एंट्री करने का, वरना आप 82 के आसपास एंट्री कर सकते हैं और क्लोजिंग बेसिस पर इसके नीचे इसके ब्रेकडाउन होने पर आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। बस ध्यान रखना क्लोजिंग बेसिस डेली कैंडल, ऐसे करके आपको स्टॉप लॉस इसमें लगाना है। बस ध्यान रखना कि मार्केट सपोर्ट करनी चाहिए, वरना 82 के लेवल पे मेरे को zomato लिमिटेड अच्छा लग रहा है, आप इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। तो सेकंड स्टॉक की तरफ हम चलते हैं। सेकंड स्टॉक जो मेरा है वो है nykaa। nykaa भी अच्छा स्टॉक है। टेक्निकली मैं आपको फंडामेंटल्स किसी के शेयर नहीं करूंगा, फंडामेंटल्स आप खुद देख सकते हैं। बस मैं आपको टेक्निकल बता रहा हूँ। टेक्निकल भी ये अच्छे लेवल में अपने आ सकता है। इसमें हम फिबोनाची लगा के देखेंगे, मैं आपको बताता हूँ फिबोनाची हमको कैसे लगाना है। ये रहा इसका ऑल टाइम हाई स्टॉक, स्टॉक का ऑल टाइम हाई हमने ये लिया, ये रहा इसका ऑल टाइम लो। ऐसे करके हमने सिलेक्ट किया और दोबारा इसको ड्रैग किया इसके ऊपर तक। तो इसमें हमारा देखिए टारगेट क्या है, हमारा टारगेट आराम से इसमें है ये वाला 1494, 1495 का राउंड ऑफ फिगर आप इसमें टारगेट ले सकते हैं। 1495 तक मेरे को लगता है कितने परसेंट अभी इसमें फॉल बचा है, कम से कम ये इस लेवल पे आप एंट्री कर सकते हैं। 13 टू 14 परसेंट के आसपास का, 13 परसेंट के आसपास का हमको इसमें फॉल देखने को और मिल सकता है। nykaa में अच्छी entry point बन सकती है अगर इसको आपने ऐड कर लिया मार्केट के सेंटीमेंट्स के साथ। मार्केट बुलिश है तो आप इसमें कोई भी बुलिश रिवर्सल कैंडल देखने को मिलेगी आपको, आप इसमें एंटर कर सकते हैं। बस ध्यान रखना मार्केट में बार बार बोल रहा हूँ आपको, हर स्टॉक का एनालिसिस में बोल रहा हूँ कि मार्केट का ध्यान रखना, मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, शायद इसमें 14% कल ही हमको फॉल देखने को मिल जाए, लेकिन आपको कल एंटर नहीं करना। आपको एंट्री कर सकते हो, ज़्यादा एग्रेसिव ट्रेडर हो तो एंट्री कर सकते हो। क्लोजिंग बेसिस के हिसाब से आप अपना डेली में स्टॉप लॉस रख सकते हो। बस ध्यान रखना कि 14 14 10 10 परसेंट अभी स्टॉक फॉल कर रहा है तो क्या पता आपका क्लोजिंग बेसिस भी बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाए। तो मैं प्रेफर करूंगा कोई भी यहाँ से बुलिश रिवर्सल साइन दिखे तब आप एंट्री कर सकते हैं। तो जैसे कि देखिए इसमें भी मेरा अच्छा खासा काम कर रहा है। देखिए ये वाला लेवल है 1.618, अच्छा रेजिस्टेंस से काम किया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए सपोर्ट ब्रोक हुआ, ब्रोक हुआ, सस्टेन नहीं कर पाया, रेजिस्टेंस ब्रोक हुआ वो भी सस्टेन नहीं कर पाया, उसके बाद हमको अच्छा खासा फॉल देखने को मिला है। तो अच्छा खासा काम करता है ये देखिए, अच्छा फिबोनाची एक्सटेंशन हमारा काम कर रहा है। 1494 हमारा अच्छा काम कर सकता है एक सपोर्ट का। तो अब हम चलते हैं अपने अगले स्टॉक की तरफ। अगला स्टॉक हमारा कौन सा है? अगला स्टॉक हमारा जो है वो है पॉलिसी बाजार, पीवी फिनटेक लिमिटेड करके स्टॉक है और अच्छा स्टॉक है, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको फिबोनाची एक्सटेंशन ला के बताऊँ। ये रहा इसका ऑल टाइम हाई, स्टॉक का ऑल टाइम हाई, ये लूंगा मैं इसको ऑल टाइम लो, ये ऑल टाइम लो लिया, ये मैंने ड्रैग किया और अब हम इसमें देखते हैं हमारा क्या आता है अगला सपोर्ट। तो अगला सपोर्ट जो हमारा आ रहा है वो है सीधे 27 पर बहुत नीचे आ रहा है हमारा सपोर्ट, ध्यान रखना कि आपको इस हिसाब से एंट्री लेनी है। यहीं पर मैं आपको प्रेफर करूंगा एंट्री, इससे पहले मैं बताऊंगा नहीं आपको एंट्री करो। कम से कम 30% का फॉल, बहुत ज़्यादा फॉल बचा है भाई, इसमें बहुत ज़्यादा फॉल बचा है। इसी लेवल पर मैं आपको इसको सजेस्ट करूंगा। इसके ऊपर आपको अगर एंटर करना है तो इसमें जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है कि हमको अभी दिख रहा है कि ये वाला जो हमारा पॉइंट है ये नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, तो उसका आपको एंटर करना है। इसी रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के बाद आप एंटर कर सकते हैं अगर यहीं से हमको रिवर्सल देखने को मिल गया, वरना आप वेट कर सकते हैं। अगर याले लेवल तक अगर स्टॉक नहीं आया तो आप वेट कर सकते हैं, कहीं पर ये कंसोलिडेशन करेगा, कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट के बाद आप एंटर कर सकते हैं। तो ये हमारा सेकंड रीज़न है, वरना आप एंट्री करिएगा इस वाले लेवल पर। 540 के लेवल पर आप आराम से एंट्री कर सकते हैं। अच्छी खासी entry point हमको पॉलिसी बाजार में देखने को मिल जाएगी। 1500 के आसपास तक का इसका हाई है, जब 14670 के आसपास का हाई है तो 540 के आसपास एंट्री बहुत अच्छी इसमें बन सकती है। तो हम अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं। अगला स्टॉक जो हमारा है वो है पेटीएम। पेटीएम बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग स्टॉक हम कह सकते हैं, बहुत अच्छा ट्रेंडिंग स्टॉक है और इसमें हमारी क्या एंट्री बन रही है हम उसको चेक कर लेते हैं। तो अगर हम पेटीएम को फिबोनाची एक्सटेंशन ला के चेक करेंगे तो ये रहा पेटीएम का ऑल टाइम हाई, ये रहा पेटीएम का ऑल टाइम लो, ये रहा पेटीएम का लो। तो हम इसमें चेक करेंगे कि हमारा क्या आ रहा है टारगेट। टारगेट तो हमारा जैसे कि 1.618, देखिए कितना बढ़िया काम किया है इस लेवल ने। ये देखिए ये वाला जो 1.618 है इसी कैंडल से ही हमको 881 से लेकर 917 तक तो बहुत अच्छा हमको रिवर्सल देखने को मिल गया है। आपको चेक करता हूँ कितने पॉइंट्स का हमको रिवर्सल देखने को मिल गया है। इससे आपको यकीन हो जाएगा कि कम से कम 3.50% के आसपास का हमको रिवर्सल देखने को मिला है। इससे आपको यकीन ये भी हो जाएगा कि देखिए लेवल्स काम करते हैं, लेवल्स ने अच्छा काम किया है, लेकिन इसमें एक गड़बड़ हो गई है कि ये वाला इसमें टारगेट हिट हो गया है। तो इसका मतलब ये हो सकता है कि पेटीएम इसको या यहाँ तक हम पेटीएम, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि यहाँ से हमको पेटीएम में एंट्री लेनी चाहिए। अभी तो इसलिए मैं अभी सजेस्ट नहीं करूँगा पेटीएम में आपको एंट्री कैसे लेनी है। या तो यहाँ से हमको कोई स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल देखने को मिल जाए तो आप पेटीएम में एंट्री कर सकते हैं। जैसे ही हमको बुलिश हैमर देखने को मिल गई या बुलिश मारूबुजू देखने को मिल गई तो आप अगले दिन इसमें एंटर कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपका रहेगा इस लेवल के नीचे, याद रखना स्टॉप लॉस आपका 840 के आसपास का आपका स्टॉप लॉस रहेगा, 850 के आसपास का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। आराम से बुलिश एंट्री मिल जाएगी। या वेट करिए, इसके नीचे अगर ब्रेकडाउन हो जाता है तो वेट करना। कोई भी अच्छा कंसोलिडेशन होता है तो उसके ब्रेकआउट पर आपको एंट्री करनी है, वरना वेट कर सकते हो आप। जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस अगर पेटीएम में जो बने उस पर आप एंट्री कर सकते हो। ये एक और तरीका है। तो पेटीएम में अभी मैं प्रेफर नहीं करूंगा एंट्री करना, बल्कि ये अभी अच्छे सपोर्ट पर है। इसके बाद इसका नेक्स्ट सपोर्ट है वो है 198 पे, वहाँ तक तो मैं सोच ही नहीं रहा पेटीएम जाएगा, बहुत ज़्यादा नीचे हो गया है वो। तो वे हमको इसमें वही बेस्ट तरीका यही लग रहा है। कोई भी बुलिश कैंडल हमको देखने को मिलती है तो उसमें आप एंटर कर सकते हैं। बुलिश मारूबुजू हो गई, या हमको बुलिश हैमर देखने को मिल गई, या ड्रैगन फ्लाई डोजी देखने को मिल गई, बहुत ही अच्छी कोई बुलिश कैंडल हमको देखने को मिल गई तो आप उसमें एंटर कर सकते हैं। उस कैंडल के क्लोज होने के बाद स्टॉप लॉस आपका मैंने कहा ये सपोर्ट के नीचे का या ऑल टाइम हाई के नीचे का आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं और बहुत अच्छी आपको इसमें एंट्री पेटीएम में भी देखने को मिल जाएगी। अगर दूसरा तरीका जो है वो है नेक्स्ट रेसिस्टेंस या नेक्स्ट सप्लाई जोन के ब्रेक होने के बाद उसका ब्रेकआउट हो जाता है प्लस रिटेस्ट हो जाता है तो आप रिटेस्ट पर एंटर कर सकते हैं। बहुत अच्छी वो भी पेटीएम में एंट्री अच्छी हो सकती है। या अगर इसका भी ब्रेकडाउन हो जाता है तो वेट करना, कंसोलिडेशन कहाँ पर करता है, कंसोलिडेशन करेगा तो कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट पर आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो यही था इस वीडियो में आपको चार जोमेटो, नाइका, पॉलिसी बाजार और पेटीएम चार अच्छे स्टॉक्स मैंने दे दिए हैं, टेक्निकली लेवल्स उनको दे दिए हैं कि डिप में आप कौन से लेवल पर इनको ऐड कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स में बताना वीडियो से रिगार्डिंग क्या प्रॉब्लम है और आपको किन स्टॉक्स में क्वेरी है आप मुझसे पूछ सकते हैं। और मेरे Instagram प्लस Telegram पेज को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें क्योंकि उसमें मैं स्विंग trading प्लस इंट्राडे के charts रेगुलर शेयर करता रहता हूँ। So thank you for watching.